chattisgarh में लोकसभा चुनाव के दो चरण संपन्न होने के तीसरे चरण के चुनाव के लिए राजनीतिक दलों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। चुनाव प्रचार के लिए बड़े नेताओं सहित स्टार प्रचारकों का दौरा भी लगातार जारी है। इसी कड़ी में बलरामपुर जिले के रामानुजगंज में एक दिवसीय प्रवास पर पहुंचे chattisgarh के मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने चुनावी सभा को संबोधित किया। उन्होंने भाजपा के लोकसभा प्रत्याशी चिंतामणि महाराज के पक्ष में मतदान करने लोगों से अपील की। इस दौरान मुख्यमंत्री ने महादेव ऐप का जिक्र करते हुए कहा कि भूपेश सरकार ने प्रदेश में कोयला घोटाला, रेत घोटाला, शराब घोटाला, पीएससी घोटाला किया था। वहीं मुख्यमंत्री ने महतारी वंदन योजना, धान खरीदी, धान बोनस सहित अपने तीन महीने के सरकार की उपलब्धियां गिनाई।
ओर अग्रसर हो रहे हैं। इसके लिए पूरा हमारा भारत देश का जनता पुनः उनको तीसरी बार प्रधानमंत्री की कुर्सी में बैठाने के लिए तैयार है। आदरणीय मोदी जी का गारंटी, जो तीन गारंटी नहीं बल्कि कई गारंटी हैं, लेकिन हम लोग लगभग तीन चार गारंटियों का ही उल्लेख करते हैं। मोदी जी का गारंटी जो उनके तरफ से दिया गया था वो पूरा हुआ। अब जनताओं के तरफ से गारंटी देना बाकी है। हमारे सभी लोकसभा क्षेत्र के सभी जनताओं के तरफ से मोदी जी को हमको ये गारंटी देने का आवश्यकता है कि आदरणीय मोदी जी, हम आपको तीसरी बार प्रधानमंत्री की कुर्सी में बैठा रहे हैं, आप निश्चिंत रहें।
सबकर ले पहले तो ये चिलचिलाती धूप में आपन भारी संख्या में यहाँ उपस्थित होए हा, एकर लिए आप मन के बहुत बहुत धन्यवाद, आप मन के आभार और आप मन के मैं नमन करत हूँ, आप मन के मैं जोहार करत हूँ। बंधु मन, आप मन हमर नेता मन ला सुन चुके हैं और आप सबला मालूम है कि ये लोकसभा के चुनाव कोई छोटा मोटा चुनाव नहीं है, ये बड़ा महत्वपूर्ण चुनाव है। हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ला तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाने वाला चुनाव है। आप सब सहमत हैं कि नहीं? सब सहमत है ना? आदरणीय मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है, एकर लिए चुनाव है। आज ऐसा गरीब के बेटा जो 140 करोड़ भारतवासी के अपन परिवार मानथे और उमन के सुख और दुख के रात और दिन चिंता करथे, 24 घंटा में 18 घंटा काम करते और सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, एला मूल मंत्र मानते हुए 10 साल जो देश के गांव, गरीब, किसान, मजदूर सबके विकास के चिंता करी से, ऐसे प्रधानमंत्री ला तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाए वाला ये चुनाव है। और आज पूरे दुनिया में मोदी जी के कारण हमारे 140 करोड़ भारतवासी के मान सम्मान बढ़ी से, बढ़ी से कि नहीं? आज हमारे देश ला 2047 तक विकसित भारत के रूप में खड़ा करने वाला ये चुनाव है। आने वाला 2029 तक ये देश ला तीसरी सबसे बड़ा ताकत आर्थिक रूप से बनाने वाला ये चुनाव है। इसलिए बहुत गंभीरता से हमला ये चुनाव ला लेना है। आज आप मन ने भी अनुभव करा था कि आज पाकिस्तान के गीदड़ भपकी बंद हो गई से। पहले के सरकार में रोज रोज पाकिस्तान गिदड़ भपकी लगाए भारत के ऊपर में। हमारे देश के सैनिक मन के सिर कलम करके सिर ला फुटबॉल जैसे पाकिस्तान के सैनिक मन खेलत रहने, कितना देश के लिए शर्मिंदा के बात रही से। और वो समय के सरकार खाली शांति वार्ता करके बात खत्म कर देते रही से। लेकिन जब नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री बने, दो ही बार के सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक में आज पाकिस्तान के गिदड़ भपकी बंद हो गई। बंद हो गई ना? ओकर बाद हिम्मत नहीं है पाकिस्तान के कि गिदड़ भपकी भारत के ऊपर में लगाए। तो ऐसे नरेंद्र मोदी जी के ये चुनाव है बंधुओं। और इसलिए मैं आज आप मन के बीच में आज आप मन से आशीर्वाद मांगे बर आए हूं, आप मन से अनुरोध करे बर आए हूं। आज हमार भारतीय जनता पार्टी के, हमार नरेंद्र मोदी जी के, हमारे सरगुजा लोकसभा के हमारे प्रत्याशी हैं श्री चिंतामणि महाराज जी। आज ओमन ला आशीर्वाद देके सांसद बना के दिल्ली भेजना पड़ी और एक वोट के योगदान प्रधानमंत्री जी ला तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाए में सरगुजा लोकसभा के भी रही, रही कि नहीं रही ना? ये सब आप सबके बदौलत हो ही। आने वाला 7 मई के आप सबके बहुमूल्य वोट कमल छाप में बटन दबा के मिली, वो कमल छाप सीधे हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी तक पहुंचने वाला है। आज ये कांग्रेस ला सबक सिखाना है।
पिछले विधानसभा में आप मन सबक सिखा चुके हो। पूरे सरगुजा संभाग से कांग्रेस के सुपड़ा साफ करने वाला आप सामने कार्यकर्ता, देवतुल्य कार्यकर्ता बैठे हो। आप मतलब मैं नमन करत। आज हमर वक्ता मन बतात रहिन कि आज पूरे सरगुजा में कांग्रेस के सुपड़ा साफ, और इसीलिए पुरस्कार स्वरूप हमारे मोदी जी, हमारे भारतीय जनता पार्टी आज मुख्यमंत्री भी सरगुजा संभाग से, और साथ ही साथ तीन तीन कैबिनेट मंत्री आदरणीय राम विचार नेताम जी, आदरणीय श्याम बिहारी जायसवाल जी और लक्ष्मी राजवाड़े जी, इतना सम्मान आज सरगुजा संभाग के आज हमारे भारतीय जनता पार्टी हमारे नरेंद्र मोदी जी दीन है। तो हमन ला भी ओमन के सम्मान करना है कि नहीं करना है ना? जैसे विधानसभा में कांग्रेस के सुपड़ा साफ हुई से, वैसे इस बार पूरा प्रदेश में कांग्रेस के सुपड़ा साफ करना है। पूरा ग्यारह के ग्यारह लोकसभा सीट सरगुजा सहित भारतीय जनता पार्टी ला नरेंद्र मोदी जी ला सौंपना है। ओकर लिए चुनाव है। आज कांग्रेस मंठन कोई मुद्दा नहीं है, मुद्दा विहीन होगी नहीं। आज गलत फहमी फैलाए के प्रयास करत हैं। आज ये बोलत हैं कि अगर मोदी जी फिर से प्रधानमंत्री बन जाएंगे तो संविधान खत्म कर देंगे, आरक्षण खत्म कर देंगे। मैं आप मतलब बताना चाहता हूं, हमारे प्रधानमंत्री जी बोल चुके हैं, कोई संविधान खत्म होने वाला नहीं है, कोई आरक्षण खत्म होने वाला नहीं है। चाहे वो एससी के हो, एसटी के हो, ओबीसी के हो, सबके आरक्षण बरकरार रहने वाला है, हमारा संविधान बरकरार रहने वाला है। ये तो कांग्रेस आज पचहत्तर साल में अस्सी बार संविधान के साथ खिलवाड़ कर चुकी से, लेकिन वो हमार भारतीय जनता पार्टी के ऊपर में, हमार मोदी जी के ऊपर में आज मंठन कोई मुद्दा नहीं है, तो ये ब्लाम, ब्लेम लगाए के काम करते। आज महतारी वंदन योजना में हमन पैसा देथन हमर माता बहनी मन ला, दो महीना के दे चुके हन, अगले महीना, अगले महीना के फिर आने वाला है। कहते हैं कि ये चुनाव तक ही है, ये चुनाव के बाद महतारी वंदन योजना बंद हो जाएगा। मैं आप मन के बेटा, आप मन के भाई, आज मुख्यमंत्री के रूप में आप मन ला मैं बोलत हुआ हमार माता बहनी मन ला कि जब तक आप मन हमन ला सरकार में बैठा के रखियो, तब तक के महतारी वंदन योजना बंद होने वाला नहीं है।